हे गाइस, क्या हाल चाल हैं आप सभी के। स्वागत है आप सभी का haryana orbital rail corridor की अपडेट में। आज की इस वीडियो में मैं आपसे 121.7 किलोमीटर लंबे इस प्रोजेक्ट को लेकर बात करने वाला हूं, जो कि हरियाणा के अंदर बनाया जा रहा है। इस प्रोजेक्ट के बन जाने से पलवल और सोनीपत के बीच में कनेक्टिविटी काफ़ी इन्हेंस हो जाएगी। इनडायरेक्टली इसका बेनिफिट दिल्ली को होगा। तो आइए जानते हैं हरियाणा ऑर्बिटल रेल कॉरिडोर की प्रोग्रेस और साथ ही में जानते हैं भारतीय रेलवे क्या कुछ प्लानिंग लेकर आ रहा है ऑर्बिटल रेल कॉरिडोर को लेकर और यहाँ पे कितना कुछ काम हुआ है, क्या कुछ काम होने वाला है। चलिए जानते हैं। बस आप लोग वीडियो में एंड तक बने रहिएगा और अगर आप चैनल पे नए आए हैं और रेलवे से जुड़े कंटेंट देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए। अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों में वीडियो को शेयर कर दीजिए। चलिए शुरू करते हैं आज की अपनी इस अपडेट को। Guys, Haryana orbital rail corridor 121.7 kilometre लंबा प्रोजेक्ट है जो कि वेस्टर्न पेरिफेरल एक्सप्रेसवे के पैरेलली बनाया जा रहा है। ये जो आपका रेल कॉरिडोर है ये सोनीपत को पलवल से कनेक्ट करने वाला है। हरियाणा के अंदर अपनी कनेक्टिविटी काफ़ी इन्हेंस कर देगा और साथ ही में आप कह सकते हैं कि जो यहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन है काफ़ी कन्वीनियंट हो जाएगा haryana orbital rail corridor के बन जाने के बाद। वैसे बता दूँ, यहाँ पे इसको टोटल 5617 करोड़ रुपीज़ की यहाँ पे अप्रूवल मिल चुकी है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से और कंस्ट्रक्शन भी स्टार्ट हो चुका है इस ऑर्बिटल रेल कॉरिडोर का। गाइज, अगर मैं बात करूं हरियाणा ऑर्बिटल रेल कॉरपोरेशन की तरफ से लिए गए कुछ फैसलों को लेकर, या फिर यूँ कहूँ कि अभी फ़िलहाल में इस पूरे प्रोजेक्ट की क्या प्रोग्रेस चल रही है, तो प्रीवियस मंथ यहाँ पे दिलीप बिल्डकॉन, जो कि यहाँ पे आप कह सकते हैं कि सबसे लोवेस्ट बिडर थी और लोवेस्ट बिडर होने के कारण उन्हें 21.14 किलोमीटर के पैकेज सी फाइव को लेकर काम करने की यहाँ पे इजाज़त मिली है। आप कह सकते हैं 1092.45 करोड़ रुपीस की यहाँ पे उन्होंने सबसे लोवेस्ट बिडिंग प्राइस जो है वो दी है और आप कह सकते हैं कि अब दिलीप बिल्डकॉन यहाँ पे काम करने वाली है पैकेज सी फाइव के अंदर। गाइज, हरियाणा स्टेट में आप कह सकते हैं कि ये एक semi high speed rail line होने वाली है। वैसे तो डबल इलेक्ट्रीफाइड ब्रॉड गेज की लाइन होगी, लेकिन स्पीड यहाँ पे 160 किलोमीटर पर आवर की बताई जा रही है, जो कि काफ़ी बेटर है। और आप कह सकते हैं कि आने वाले दिनों में इसको, इस पूरे प्रोजेक्ट को काफ़ी जल्द बनाकर तैयार किया जाएगा। अगले साल मार्च 2025 की डेडलाइन है और टारगेट है कंप्लीशन का। अब आइए बात करते हैं कि इसके कंस्ट्रक्शन के अंदर क्या कुछ बड़ी-बड़ी चीज़ें आ रही हैं। अरावली हिल्स के अंदर यहाँ पे टनल बनाई जानी है जिसकी लेंथ 4.69 किलोमीटर की है और एस्टिमेटेड कॉस्ट 1088 करोड़ रुपीस की है। 25 मीटर इसकी हाइट रहने वाली है टनल की और डबल रेन रेलवे टनल रहने वाली है। जी हाँ, डबल लाइन बिछाई जानी है जैसा कि मैंने आपको बताया, और वेस्टर्न पेरिफेरल एक्सप्रेसवे के पैरेलल में बनाई जानी है अरावली माउंटेन रेंज के अंदर। अब बाकी अगर हम बात करें कौन सी कंपनी यहाँ पे काम करेगी, तो रेल विकास निगम लिमिटेड आरवीएनएल यहाँ पे काम करने वाली है और 2026 में ये टनल बनकर तैयार होगी। बाकी पैकेज सी फोर है जिसके अंदर 3.9 किलोमीटर का वायाडक्ट बिछाया जाना है, जो कि आप कह सकते हैं कि अरावली हिल्स के बिल्कुल एडजेसेंट रहने वाला है। पैकेज सी फाइव के अंदर एक और ख़ास बात आपको देखने को मिलेगी, चैनेज 12.842 किलोमीटर से लेके चैनेज 24.844 किलोमीटर के बीच में बलास्टलेस ट्रैक बिछाए जाएंगे। और अगर मैं बात करूं यहाँ पे अल्टरनेटिव कनेक्टिविटीज़ की इस haryana orbital rail corridor को लेकर, तो न्यू पिरथला स्टेशन से दादरी रेवाड़ी सेक्शन के बीच की यहाँ पे कनेक्टिविटी मिलेगी, डेडिकेटेड फ्रीट कॉरिडोर की कनेक्टिविटी मिलेगी और साथ ही में यहाँ पे असौती और पलवल स्टेशन के बीच में यहाँ पे कनेक्टिविटी मिलेगी। ये एक वाई कनेक्टिविटी होगी इस haryana orbital rail corridor के बीच में। और आप कह सकते हैं कि यहाँ पे एग्जिस्टिंग Indian Railway के रेल नेटवर्क से यहाँ पे कई सारे रूट्स पे यहाँ पे कनेक्टिविटी मिलने वाली है इस haryana orbital rail corridor के ऊपर। वैसे बता दूं, haryana orbital rail corridor के ऊपर यहाँ पे पैसेंजर ट्रेनें और गुड्स ट्रेनें दोनों ही चलने वाली हैं। तो पाटली स्टेशन जो आपका पड़ता है दिल्ली रेवाड़ी सेक्शन के बीच में, यहाँ पे कनेक्टिविटी होगी। उसके बाद असौधा स्टेशन पड़ता है दिल्ली रोहतक सेक्शन के बीच में, यहाँ पे कनेक्टिविटी होगी। हरसाना कला सेक्शन पड़ता है दिल्ली पानीपत सेक्शन के बीच में, यहाँ पे कनेक्टिविटी होगी। इस पूरे रेल कॉरिडोर के अंदर चौदह स्टेशन बनने वाले हैं, जिसमें से चार जंक्शन रेलवे स्टेशन होंगे, जिनके नाम मैंने आपको अभी ही बताए हैं, जहां पे अल्टरनेटिव कनेक्टिविटी होने वाली है वो जंक्शन बन जाएंगे। बाकी अगर मैं बात करूं इन सभी स्टेशनों के बारे में, तो देखिए यहां पे बनने वाले स्टेशन हैं न्यू पिरथला, सिलानी, सोहना, धुलावट, चांदला दुंगेरवास, मानेसर, न्यू पाटली, बादशाह, देवरखाना, बादली, मंदोठी, जासुरखेड़ी, खरखौदा, तरकपुर प्रपोज्ड है यहाँ पे haryana orbital rail corridor के अंदर, और फिर हरसाना कला रेलवे स्टेशन पड़ता है। ये सभी स्टेशन यहाँ पे बनाए जाने हैं और ये haryana orbital rail corridor का हिस्सा है। और इस पूरे haryana orbital rail corridor के अंदर आपको 23 ओवर वाटर ब्रिजेस देखने को मिलेंगे, 25 मेन ब्रिजेस कनाल्स के ऊपर देखने को मिलेंगे, 195 आपको स्मॉल ब्रिजेस देखने को मिलेंगे जो कि कर्व पे होंगे, तीन रोड फ्लाईओवर्स देखने को मिलेंगे, दो रोड ओवर ब्रिजेस देखने को मिलेंगे और 153 रोड अंडर ब्रिजेस देखने को मिलेंगे। और इस पूरे प्रोजेक्ट के अंदर गुरुग्राम वाले हिस्से में काम जो है वो शुरू हो चुका है। और आप कह सकते हैं कि haryana orbital rail corridor के बाद भारतीय railway eastern orbital rail corridor लेकर आया है। ये एक बड़ी प्लानिंग भारतीय रेलवे की तरफ से है। आने वाले दिनों में यहाँ पे एक और नया ऑर्बिटल रेल कॉरिडोर हरियाणा को उत्तर प्रदेश से कनेक्ट करने के लिए बनाया जाना है, जिसके बारे में नेक्स्ट वीडियो में बात करने वाले हैं। बाकी आज की इस वीडियो में इतना ही रखते हैं। आपको अगर ये वीडियो पसंद आई हो, इस वीडियो को जरूर से लाइक करिएगा, अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसी ही अपडेट्स देखने के लिए। उम्मीद करता हूँ वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। मैं आज की वीडियो में इतना ही रखता हूँ, मिलता हूँ आपसे बहुत जल्द किसी और नई अपडेट के साथ। जब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखिएगा। Hope to see you again. Bye bye guys.